आज हम देखेंगे CLASS 12 MATHS में NCERT exercise solutions of chapter 6 application of derivatives. हम मेनली वर्ड प्रॉब्लम पर फोकस करेंगे क्योंकि डेरिवेशंस हमें लगता है आपसे बनते होंगे और उसी के बेस पर हम APPLICATION OF DERIVATIVES के सारे वर्ड प्रॉब्लम्स को सॉल्व करेंगे। सबसे पहले हम देखेंगे EXERCISE 6.1। 6.1 का क्वेश्चन नंबर 1 है, find the rate of change of the area of a circle with respect to its radius r when r equal to 3 centimeter and when r equal to 4 centimeter. मतलब इस क्वेश्चन में हमसे पूछा है कि हमें जो एरिया चेंज होने की रेट है वो पता करना है विद रिस्पेक्ट टू आर। तो हम जानते हैं कि what is the area of circle, A equal to pi r square. और अब हमें क्या करना है, इसकी रेट, अ, पता करनी विद रिस्पेक्ट टू आर। तो जिसके रिस्पेक्ट में हमें पता करना होगा उसके रिस्पेक्ट में हम इसका क्या करेंगे, डिफ्रेंशिएशन। तो मतलब कि हमें change in area and with respect to change in distance, that means we have to find D A by D R. अगर radius r है तो D A by D R निकालना है। तो जो एरिया है, क्या ये फंक्शन है आर का? बिल्कुल फंक्शन है आर का। तो area the function of r, that is pi r square. तो D A by D R करेंगे तो क्या आ जाएगा हमारे पास, डिफ्रेंशिएशन। आई होप कि आप जानते हैं, नहीं जानते तो आप डिफ्रेंशिएशन वाला वीडियो रिफर कर सकते हैं। तो यहाँ क्या आ जाएगा, टू पाई आर। तो ये हो गया हमारा rate of change of area with respect to r. कब फाइंड करना है, जब r equal to 3 centimetre हो और r equal to 4 centimetre हो। तो जब r equal to 3 तो यहाँ 3 रख देंगे तो कितना आ जाएगा, 2 pi into 3 6 pi centimetre, और 4 रख देंगे तो 2 pi into 4 that 8 pi centimetre. Question number 2 देखते हैं। The volume of cube is increasing at the rate of 8 centimetre cube per second. How fast is the surface area increasing when the length of an edge is 12 centimeter? मतलब कि अब हमारे लिए दिया है एक क्यूब है, उस क्यूब का जो वॉल्यूम है वो समय के साथ बढ़ रहा है 8 सेंटीमीटर क्यूब पर सेकंड। मतलब हर एक सेकंड में उसका जो वॉल्यूम चेंज हो रहा है वो कितना हो रहा है, 8 सेंटीमीटर क्यूब हो रहा है। तो हमें पता करना है उसका जो surface area है उसके चेंज होने की रेट क्या होगी। तो हमने माना कि एक जो क्यूब है उसकी साइड है वो कितनी है, ए सेंटीमीटर, वॉल्यूम हो गया उसका v centimetre cube and surface area हो गया ए सेंटीमीटर स्क्वायर। तो हमें ये भी दिया है कि d v by D T मतलब चेंज इन वॉल्यूम, तो कितना हो गया d v by D T कितना दिया है 8, और हमें फाइंड करना है d A by D T, मतलब कि एरिया चेंज होने की रेट फाइंड करनी है। तो d v by D T equal to 8। तो सबसे पहले वी है क्या, क्या वी हमारे पास है वी क्या होता है, क्यूब का वॉल्यूम क्या होता है, side into side into side, that is a cube. लेकिन जो वी है वो टी का फंक्शन नहीं है, तो ए क्यूब का डायरेक्ट हम डिफ्रेंशिएशन नहीं कर सकते, हम चेन रूल लगाएंगे तो उसके क्या लिख सकते हैं, d A cube upon D A into D A by D T. Chain rule लगाया मतलब कि ए क्यूब का हमने किससे कर लिया, डी ए से। यहाँ चेन रूल मतलब कि हम यहाँ D A upon D A का मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास ये चीज आ जाएगी। तो डी ए क्यूब कितना हो जाएगा, three A square into D A by D T equal to कितना चल रहा है, एट। तो यहाँ से D A by D T equal to कितना आ गया, eight upon three A square. जरूरत क्यों है, क्यों निकाला, हमें तो D A by D T चाहिए था, तो आप ये क्यों कर रहे हैं, क्योंकि D A by D T में भी हमें इसकी जरूरत पड़ेगी। D A by D T किया तो एरिया कितना होता है क्यूब का, surface area होता है six into A square. Again फिर से जो एरिया है वो साइड का फंक्शन नहीं है, that means हमें इसका जो डिफ्रेंशिएशन करना है टाइम के रिस्पेक्ट में, तो उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, D A upon D A से multiply, that mean chain rule फिर लगाएंगे, और चेन रूल लगाएंगे तो क्या आएगा, D upon D A six A square into D A by D T. अब सिक्स ए स्क्वायर का कितना आ जाएगा, टू इधर आगे आ जाएगा तो twelve A into D A by D T. तो अब चूंकि यहाँ D A by D T चाहिए इसलिए हमने यहाँ पहले निकाल के रखा हुआ है, और D A by D T कितनी, कितना आ रहा है, एट अपॉन थ्री ए स्क्वायर। तो यहाँ से हमने इसकी जगह क्या रख देंगे, eight upon three A square. तो ए से ए कैंसिल हो जाएगा और थ्री से फोर टाइम, तो फोर एट जा थर्टी टू अपॉन ए। तो change in area, rate of change of area आ गया थर्टी टू बाई ए। अब यहां में दिया ये कब निकालना है surface area, at the age of twelve centimetre, जब ए की वैल्यू कितनी है ट्वेल्व, तो यहाँ हम ट्वेल्व रख लेते हैं, तो क्या आ जाएगा thirty two by twelve, cancel out किया तो कितना आ जाएगा eight by three centimetre square per second. अगला क्वेश्चन देखते हैं हम, question number three. The radius of a circle is increasing uniformly at the rate of 3 centimeter per second. Find the rate at which the area of a circle is increasing when the radius is 10 centimeter. मतलब फिर से हमारे लिए rate of change of radius दिया है, that mean D R by D T दिया है। माना कि सर्कल की radius r है और एरिया कितना है ए, तो D R by D T कितना दिया हमारे लिए 3 centimetre पर सेकेंड क्वेश्चन में दिया है, और हमें निकालना है D A by D T निकालना है। तो D A by D T मतलब कि हम जानते हैं ए कितना होता है सर्कल का, पाई आर स्क्वायर, तो D by D T pi R square. Again क्या एरिया are का फंक्शन है, सॉरी टाइम का फंक्शन है, नहीं, लेकिन ये आर का फंक्शन है और यहाँ टी के साथ रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएशन करना है। तो फिर से यहाँ क्या लगाएंगे चेन रूल, और हमने क्या लगा लिया पाई आर स्क्वायर के साथ क्या लगा लिया D R by D T, मतलब यहाँ डी टी की जगह डी आर कर दिया और यहाँ D R by D T कर लिया।
अब क्या डी आर के रिस्पेक्ट में हम डिफरेंशिएशन कर सकते हैं? बिल्कुल कर सकते हैं। तो कितना आ जाएगा ये टू पाई आर, और D R by D T की वैल्यू कितनी है थ्री, तो कितना आ गया सिक्स पाई आर। अब यहाँ आर की वैल्यू भी दी है टेन, तो क्या रख देंगे six pi r into ten, that is sixty pi centimetre square per second. तो rate at with the area of the circle is increasing when the radius 10 centimeter is 60 pi centimeter square per second. Next देखते हैं question number 4. An edge of a variable cube is increasing at the rate of 3 centimeter per second. एक क्यूब है जिसकी साइड वेरिएबल है, उसकी साइड हर एक सेकंड में 3 सेंटीमीटर चेंज होती है। How fast is the volume of cube increasing when the side is 10 centimeter? मतलब कि हमें change, rate of change of side दिया है और rate of change of volume निकालना है। तो वही बात आ गई D A by D T three centimetre per second, find भी है D V by D T. अब वी क्या होता है क्यूब का? ए क्यूब, तो D A cube upon D T. फिर से साफ दिख रहा है कि ये वॉल्यूम ए का फंक्शन है और टाइम के रिस्पेक्ट में निकालना है, तो हम क्या लगा देंगे चेन रूल, तो D A upon D A multiply by D A कर देंगे डिवाइड, तो क्या जाएगा ये चेन रूल से D A cube upon D A और D A by D T. अब इसके रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएशन क्या हो जाएगा थ्री ए स्क्वायर, और D A by D T की वैल्यू हमें ऑलरेडी क्वेश्चन में दी है थ्री, तो कितना हो गया नाइन ए स्क्वायर। अब कब निकालना है, जब ए कितना है टेन सेंटीमीटर, तो यहाँ हम वैल्यू रख देंगे ए इक्वल टू कितना रख दिया टेन, तो नाइन इंटू टेन का स्क्वायर कितना हो गया nine hundred centimetre cube per second. So the rate at which the volume of cube is increasing when the edge is 10 centimeter is 900 centimeter cube per second. Question number next देखते हैं 5. A stone is dropped into a quiet lake and waves move in a circle at the speed of 5 centimeter per second. At the instant when the radius of the circular wave is 8 centimeter, how fast is the enclosed area increasing? Let the radius of wave is r centimeter and area of wave is A. A equal to pi r square हम जानते हैं। फिर से वही दिया हमें D R by D T दिया है 5 सेंटीमीटर पर सेकेंड और हमें निकालना है D A by D T. कब? जब आर कितना है 8 सेंटीमीटर। तो एरिया क्या होता है हमारा पाई आर स्क्वायर, तो D A by D R निकाला, चेन रूल लगाया और D R by D T कर दिया। D R by D T की वैल्यू हमें दी है 5 और पाई आर स्क्वायर का कितना हो जाएगा टू पाई आर और मल्टीप्लाई बाय 5 तो कितना आ गया टेन पाई आर. तो D A by D T कितना आ गया ten pi r centimetre square per second. अब यहाँ आर भी दिया है हमारे लिए क्वेश्चन में, कितना कब निकालना है जब आर कितना हो 8 सेंटीमीटर, तो हम यहाँ आर की वैल्यू रख देंगे। So that is D A by D T at r ten, that ten pi into eight, eighty pi centimetre square per second. So the enclose area is increasing at the rate of 80 pi centimetre square per second.
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, question number 6। The radius of circle is increasing at the rate of 0.7 centimetre per second. Again फिर से हमें क्या दिया है, circle की radius का चेंज दिया, D R by D T दिया है। What is the rate of, uh, increase of its circumference, मतलब कि हमें अब इस बार circumference का रेट निकालना है चेंज होने का, तो D R by D T और circumference को हमने सी से डिनोट करेंगे, तो D C by D T निकालना है। अब circle का circumference कितना होता है हम जानते हैं, टू पाई आर, तो D C by D T equal to, uh, D by D T two pi R. फिर से ये आर है ये टी है, तो हम क्या करेंगे, चेन रूल लगाएंगे, D R by D T कर लेंगे, तो टू पाई आर का क्या आ जाएगा टू पाई और into D R by D T, तो 0.7 से मल्टीप्लाई कर दिया, कितना आ गया one point five, one point four pi centimetre per second. So the rate of increase of circumference of circle is 1.4 pi centimetre per second. Question number 7 देखते हैं। The length x of a rectangle is decreasing. यहाँ याद रखना है जब भी कोई रेट इंक्रीज होती है तो उसे हम पॉजिटिव लेते हैं और जब भी कोई रेट डिक्रीजिंग होती है उसे हम नेगेटिव साइन के साथ लेते हैं। Decreasing at the rate of 5 centimetre per minute and the width y is increasing at the rate of 4 centimeter per minute. When eight, x equal to 8 centimeter and y equal to 6 centimeter, find the rates of change of first perimeter and second area of rectangle. तो हमारे लिए दिया है कि एक रेक्टेंगल है जो कि लेंथ जिसकी x है और विड्थ उसकी y है। अब इसमें हमें लेंथ इसकी कम होती जा रही है टाइम के साथ और विड्थ इसकी बढ़ती जा रही है टाइम के साथ। तो किस तरीके से लेंथ कम हो रही है, D x by D T कितना है, माइनस फाइव सेंटीमीटर पर मिनट, और D Y by D T कितना है, 4 सेंटीमीटर पर मिनट। तो हमें पता करना है कि पेरीमीटर, हमने पी को पेरीमीटर और एरिया को ए से रिप्रेजेंट किया है, हमें निकालना है D P by D T and D A by D T, दो चीजें निकालनी। तो रेक्टेंगल का पेरीमीटर कितना होता है, 2 multiply by length plus width, तो twice of x plus Y. अगर हम D P by D T कर देंगे तो ये भी क्या आ जाएगा, 2 into D x by D T plus D Y by D T. अब D x by D T की वैल्यू कितनी दी है, माइनस फाइव, D Y by D T की वैल्यू कितनी दी है, प्लस फोर, तो माइनस फाइव प्लस फोर कितना हो गया, minus one, minus one multiply by two, तो चेंज इन पेरीमीटर हो गई, rate of change in perimeter minus two centimetre per minute. Area की बात करें तो एरिया क्या है, एक्स इंटू वाई। अब D A by D T निकालेंगे तो यहाँ क्या है, प्रोडक्ट रूल लगा हुआ है। प्रोडक्ट रूल लगाएंगे मतलब पहला फंक्शन एज इट इज, दूसरे का डिफ्रेंशिएशन प्लस दूसरा फंक्शन एज इट इज, पहले का डिफ्रेंशिएशन। तो X as it is है, d y by d t हमने लिख दिया। हमें x पता है, x कितना दिया है 8, y पता है 6, तो x की वैल्यू रखी 8, y की वैल्यू रखी 6। D y by d t हमें दिया है क्वेश्चन में 4 और d x by d t हमें दिया है क्वेश्चन में माइनस फाइव। सारी वैल्यू पुट कर दी। एट फोर जा thirty two plus six into minus five minus thirty, तो ये कितना आ जाएगा 2 centimetre square per minute. Question number 8 देखते हैं। A balloon which always remains spherical on inflation is being inflated by pumping is 900 cubic centimeters of a gas per second. Find the rate at which the radius of the balloon increases when the radius is 15 centimeter. हमने बलून लिया है, इसको हमने स्फेरिकल माना है पहले क्वेश्चन में, और स्फेरिकल मानते हुए ये माना है कि जब इसको पंपिंग की जाती है तो इसका जो वॉल्यूम है वो क्या होता है, 900 cubic centimetre per second change हो रहा है। और हमें पता करना है कि इसकी रेडियस कितनी सेकेंड चेंज पर सेकेंड चेंज हो रही होगी जब रेडियस 15 सेंटीमीटर है तब। तो मतलब सीधी बात हमारे लिए d v by d t दिया है और d r by d t निकालना है। तो let the radius of sphere is r and volume is v. तो d v by d t 900। हम जानते हैं किसी भी स्फेयर का वॉल्यूम क्या होता है, तो four by three pi r cube. Again volume is a function of r and we are going with differentiation with respect to t. तो क्या करना पड़ेगा, चेन रूल लगाएंगे। चेन रूल लगाएंगे मतलब यहाँ भी क्या करेंगे, d upon d r into d r by d t. अब फोर बाई थ्री पाई तो कॉन्स्टेंट हो गया, साइड हो गया। आर क्यू करेंगे तो कितना आ जाएगा, थ्री आर स्क्वायर। थ्री से थ्री कैंसिल तो आ जाएगा फोर पाई आर स्क्वायर और into d r by d t चल रहा है और d r by d t हमें निकालना है, लेकिन हमें d by d t दिया है क्वेश्चन में, तो हमने इसको लिख दिया 900। तो d r by d t कितना आ जाएगा, 900 upon four pi r square. ये हमारा आ गया rate of change of radius. अब हमें आर की वैल्यू भी दी है क्वेश्चन में, कितनी दी हुई है, 15। तो जब आर इक्वल टू 15 रखेंगे तो हमारा आ जाएगा 15 का स्क्वायर। 15 का स्क्वायर कितना आ जाएगा, 225, और 225 मल्टीप्लाई बाय 4 होगा कितना, 900। तो 900 upon 900 pi that will equal to 1 upon pi centimetre per second. तो हमारे पास जो rate of change of radius आ गई वो कितनी आ गई, 1 upon pi. Question number 9 देखते हैं। A balloon which always remains spherical has a variable radius. मतलब कि एक बलून है, फिर से वही है क्वेश्चन, थोड़ा सा चेंज हो गया कि हमारे पास रेडियस चेंज हो रही है और हमें बताना है कि find the rate at which its volume is increasing with the radius when the latter is 10 centimetre. मतलब कि फिर से वही बात है कि हमने माना कि बलून आर है, वॉल्यूम वी है और हमें d v by d r निकालना है इस बार। ये थोड़ा सा आसान हो गया, मतलब कि वॉल्यूम चेंज निकालना है बट रेट ऑफ किसके साथ रिस्पेक्ट में, रेडियस के। तो ये आसान हो गया, कोई चेन रूल नहीं लगेगा। D v by d r तो वॉल्यूम का फॉर्मूला रख दिया, क्या होता है, four by three pi r cube.
अब यहाँ भी आर है, यहाँ भी आर है, तो कोई चेन रूल लग, नहीं लगाना है, क्योंकि volume is the function of r and we are going with the differentiation with respect to r only. तो क्या आ जाएगा, यहाँ से थ्री आगे आ जाएगा, तो three into four pi three pi r square, three से three cancel, four pi r square the answer. और जब r equal to ten centimetre दिया है तो हमारा कितना हो जाएगा, फोर पाई इंटू टेन का square, that is four hundred pi centimetre square. आगे क्वेश्चन नेक्स्ट वीडियो में देखते हैं।